अगर मान लीजिए आपके सिस्टम में बहुत सारा एप्लीकेशन और बहुत सारा फाइल खुला हुआ है और आपको बिना माउस का यूज़ किए हुए कीबोर्ड से ही आपको बारी बारी से अलग अलग टैब में जाना है। मान लीजिए इससे पहले जिस टैब में या फिर जिस फाइल में आप काम कर रहे थे उस फाइल में जाना है, तो सिंपली कीबोर्ड से अल्ट और टैब एक साथ प्रेस करेंगे तो जो इससे पहले जो यूज़ कर रहे थे फाइल, वो फाइल या फिर वो एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। फिर से अल्ट और टैब प्रेस करेंगे तो फिर से जो है जो एप्लीकेशन आप यूज़ करें तो उस एप्लीकेशन पे चले जाएंगे। और अगर मान लीजिए बारी बारी से आपको चेक करना है कि कितना सारा फाइल खुला हुआ है या फिर कितना सारा एप्लीकेशन है और जिस एप्लीकेशन पे आप जाना चाह रहे हैं उस पे चले जाएं बिना माउस की का यूज़ किए हुए, तो अल्ट को प्रेस किए हुए रहेंगे और टैब की प्रेस करते जाएंगे बारी बारी से। तो इस तरह से जो है आप एक एक फाइल या फिर एक एक एप्लीकेशन पे मूव करते जाएंगे। आप जिसको ओपन करना है, जैसे मान लीजिए हमें microsoft excel ओपन करना है तो बस अब अल्ट और टैब को छोड़ देंगे। फिर से अगर हमें दूसरे एप्लीकेशन या फिर दूसरे फाइल पे जाना है तो अल्ट की को प्रेस किए रहेंगे और टैब की प्रेस करते जाएंगे। तो इस तरह से हम एक एक करके मूव करते जाएंगे फाइल पे। ये ट्रिक नए यूज़र के लिए हैं जो लोग अभी-अभी सिस्टम यूज़ करना स्टार्ट किए हैं। अगर आपको आता होगा तो आप वीडियो स्किप कर सकते हैं। तो दोस्तों जनरली क्या होता है कि अगर हमें फोल्डर क्रिएट करना हो, न्यू फोल्डर क्रिएट करना हो, तो उसके लिए बहुत सारे यूज़र को पता नहीं होता है, और पता भी होता है तो वो क्या करते हैं कि इस तरह से राइट क्लिक करके न्यू पे आके यहाँ पर फोल्डर वाले ऑप्शन पे आते हैं और यहाँ से न्यू फोल्डर क्रिएट करते हैं। लेकिन इसका अगर शॉर्टकट पता हो तो और भी एकदम प्रोफेशनल की तरह हम काम कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, उसके लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और एन की जैसे ही प्रेस करेंगे तो एक साथ यहाँ पर न्यू फोल्डर ओपन हो जाएगा। अब इसे जो भी नाम देना है वो हम नाम दे सकते हैं। उसके बाद फिर से इस पे नाम रीनेम कर दिए, एंटर करेंगे और फिर से अगर हमें न्यू फोल्डर क्रिएट करना है तो कंट्रोल शिफ्ट और एन की जैसे ही प्रेस करेंगे तो यहाँ पर न्यू फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। दोस्तों बिना नाम वाला फोल्डर कैसे बनाएं? ऐसे तो बिना नाम वाले फोल्डर का कोई काम नहीं होता है, कोई ज़रूरत नहीं होता है, लेकिन बहुत सारे जो computer user होते हैं उनसे बहुत सारे लोग पूछ देते हैं कि अगर बिना नाम का फोल्डर, जैसे कि यहाँ पर फोल्डर बना हुआ है इसमें कोई भी नाम नहीं होना चाहिए, वो फोल्डर कैसे क्रिएट करेंगे? तो ये बहुत सारे लोग पूछ देते हैं, क्वेश्चन कर देते हैं, तो वहाँ पर ये भी जानना ज़रूरी हो जाता है। तो उसके लिए कैसे बनाएंगे, सबसे पहले मान लीजिए हम इस फाइल को ही, अगर ये जो न्यू फोल्डर फोर करके है इसको राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसे रीनेम वाले ऑप्शन में आएंगे, यहाँ पर शो मोर प्रॉपर्टीज़ पे आएंगे, यहाँ से रीनेम करेंगे और यहाँ से अगर इसे हटा देते हैं बैक स्पेस से इसका नाम हटा दिए, जैसे एंटर करेंगे तो फिर से वही न्यू फोल्डर फोर करके आ जाएगा। तो दोस्तों इसका शॉर्टकट एक ट्रिक है, उसके थ्रू जो है हम इसे ब्लैंक फोल्डर बना सकते हैं, बिना नाम का फोल्डर। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसे रीनेम करेंगे, फिर से शो मोर ऑप्शंस पे आएंगे और यहाँ से रीनेम वाले ऑप्शन पे आएंगे, इसे बैक स्पेस से इसे हटा देंगे, जो भी न्यू फोल्डर लिखा हुआ है इसे हटा देंगे और कीबोर्ड से अल्ट की को प्रेस किए रहेंगे और कीबोर्ड से टाइप करेंगे ज़ीरो वन सिक्स ज़ीरो, ठीक है। अब उसके बाद जैसे एंटर करेंगे तो देखेंगे कि बिना नाम का फोल्डर यहाँ पर क्रिएट हो गया है। फोल्डर खोल के देखेंगे, फोल्डर बना हुआ है, लेकिन देख सकते हैं कि यहाँ पर बिना नाम का फोल्डर क्रिएट हो गया है।